नमस्कार, VKBNews की खास पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज प्रदेश की सबसे बड़ी खबर में शहनाई गूंज रही है। जी हां, भाजपा नेता हर्षवर्धन पाटिल की बेटी अंकिता पाटिल अब ठाकरे परिवार की बहू बनने जा रही है। उनकी शादी शिवसेना प्रमुख बाला साहेब ठाकरे के दिवंगत बेटे बिंदु माधव ठाकरे के बेटे निहार ठाकरे से होने जा रही है। तो केंद्रीय जांच एजेंसी प्रवर्तन निदेशालय ने महाराष्ट्र राज्य कोऑपरेटिव बैंक घोटाला मामले में एक बड़ी कार्रवाई को अंजाम देते हुए महाराष्ट्र के नगर विकास राज्य मंत्री प्राजक्ता तनपुरे से कई घंटों तक पूछताछ की। इसके अलावा मंत्री आदित्य ठाकरे ने कहा कि ओमिक्रॉन वेरिएंट के रोगियों की संख्या बढ़ रही है। हम न केवल हवाई अड्डों, प्रवेश बिंदुओं बल्कि शहरों के भीतर भी बड़ी संख्या में परीक्षण कर रहे हैं। सावधानी जरूरी है। इसी बीच प्रदेश सरकार के उद्योग विभाग ने 12 विभिन्न कंपनियों के साथ पाँच हजार इक्यावन करोड़ के रुपए के निवेश के लिए करार किया है। इससे राज्य के 9000 लोगों को रोजगार के मौके मिल सकेंगे। उधर आयकर विभाग ने गुजरात के एक बड़े उद्योग समूह पर छापेमारी के दौरान 500 करोड़ रुपए के बेहिसाबी लेन देन का खुलासा किया है। कार्रवाई में और खुलासे होने की संभावना है। प्रदेश की इन पांच बड़े खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ। महाराष्ट्र में एक दूसरे के लिए आग उगलने वाले दो दलों शिवसेना और भाजपा के नेता अपनी राजनीतिक दुश्मनी को रिश्तेदारी में बदलने जा रहे हैं। जानकारी के मुताबिक भाजपा नेता हर्षवर्धन पाटिल की बेटी अंकिता पाटिल अब ठाकरे परिवार की बहू बनने जा रही है। उनकी शादी शिवसेना प्रमुख बाला साहेब ठाकरे के दिवंगत बेटे बिंदु माधव ठाकरे के बेटे निहार ठाकरे से होने जा रही है। निहार एडवोकेट के रूप में मुंबई में ही काम करते हैं। तो अंकिता पाटिल पुणे जिला परिषद सदस्य है और इंडियन शुगर मिल्स एसोसिएशन की निदेशक भी है। अंकिता पाटिल से शादी रचाने जा रहे निहार ठाकरे सीएम उद्धव ठाकरे के सगे भतीजे हैं, तो वही मनसे प्रमुख राज ठाकरे उनके चचेरे चाचा हैं। हर्षवर्धन पाटिल ने राज ठाकरे को भी दोनों की शादी का न्योता भेजा है। अंकिता और निहार 28 दिसंबर को मुंबई के ताज होटल में विवाह बंधन में बंधेंगे। महाराष्ट्र के ज्यादातर राजनीतिक परिवारों में शादी का दौर चल रहा है। ठाकरे परिवार में 28 दिसंबर को शादी है, तो इसके अलावा शिवसेना नेता संजय राउत, कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले, मंत्री गुलाबराव पाटिल, जितेंद्र आव्हाड के घर में भी शादी की तैयारियां चल रही है। केंद्रीय जांच एजेंसी प्रवर्तन निदेशालय ने महाराष्ट्र राज्य कोऑपरेटिव बैंक घोटाला मामले में एक बड़ी कार्रवाई को अंजाम देते हुए महाराष्ट्र के नगर विकास राज्य मंत्री प्राजक्ता तनपुरे से कई घंटों तक पूछताछ की। प्राजक्ता तनपुरे एनसीपी पार्टी के वरिष्ठ नेता है और उप मुख्यमंत्री अजित पवार के काफी करीबी माने जाते हैं। ईडी के वरिष्ठ सूत्रों के मुताबिक जल्द ही तनपुरे को नोटिस भेजकर आगे विस्तार से पूछताछ की जाएगी। ईडी के सूत्र अधिकारी के मुताबिक यह एक चीनी मिल और बैंक का कर्ज नहीं चुकाने वाली कंपनी की नीलामी के दौरान फर्जीवाड़ा को अंजाम देकर मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए करोड़ों रुपए अर्जित करने का मामला है। प्राजक्ता तनपुरे और उनके परिजनों पर आरोप है कि महाराष्ट्र राज्य कोऑपरेटिव बैंक से लिए करोड़ों रुपए और उस कर्ज चुकाने में नाकाम रहने के बाद नीलाम की गई रामगणेश गडकरी चीनी मिल को बाजार मूल्य से बेहद कम कीमत पर खरीदा था। उस वक्त उस चीनी मिल की वास्तविक कीमत करीब 26 करोड़ रुपए थी, लेकिन तनपुरे की कंपनी के द्वारा उसे मात्र 13 करोड़ रुपए में खरीदा गया था। तनपुरे की कंपनी प्रसाद शुगर और अलाइड एग्रो प्रोडक्ट ने ही राम गणेश गडकरी मिल को नीलामी के दौरान बोली लगाकर खरीदा था। लेकिन सबसे बड़ी बात यह थी कि जिस वक्त ये डील हुई थी उस वक्त तनपुरे के पिता सांसद होने के साथ-साथ महाराष्ट्र कोऑपरेटिव बैंक के निदेशक पद पर कार्यरत थे। राज्य के कैबिनेट मंत्री आदित्य ठाकरे ने कहा कि ओमिक्रॉन वेरिएंट के रोगियों की संख्या बढ़ रही है। हम न केवल हवाई अड्डों, प्रवेश बिंदुओं, बल्कि शहरों के भीतर भी बड़ी संख्या में परीक्षण कर रहे हैं। हर हफ्ते कॉरपोरेट कार्यालयों को आरटीपीसीआर परीक्षण करना चाहिए। प्रतिबंध लगाने के संबंध में सरकार अगले दो से तीन दिनों के लिए हालात का निरीक्षण करेगी। आदित्य ने कहा कि जिन लोगों को कोविड 19 के टीके नहीं लगे हैं, उन्हें प्राथमिकता के आधार पर टीका लगवाना चाहिए। उन्होंने कहा कि घबराने की जरूरत नहीं है, लेकिन जब बात स्वास्थ्य की हो तो चिंता स्वाभाविक है। अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पर प्रतिबंध पर आदित्य ने कहा कि राज्य सरकार ने अपने नियमों को कड़ा किया है और अतिरिक्त प्रतिबंध लगाए हैं, जिनकी समय-समय पर समीक्षा की जाएगी। उन्होंने कहा कि जब सड़क और ट्रेन यात्रा पर पाबंदी की बात आती है तो बड़ी संख्या में लोग लगातार पलायन कर रहे हैं। ऐसे में खुद की निगरानी बेहद अहम है। महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन से संक्रमित लोगों की कुल संख्या 10 हो गई है। घबराने की नहीं, लेकिन सतर्कता बरतने की जरूरत है। प्रदेश सरकार के उद्योग विभाग ने 12 विभिन्न कंपनियों के साथ पाँच हजार इक्यानवे करोड़ के निवेश के लिए करार किया है। इससे राज्य में 9000 लोगों को रोजगार के मौके मिल सकेंगे। फ्रांस की एयर लिक्विड कंपनी ऑक्सीजन के लिए Nagpur के बुटीबोरी में 120 करोड़ का निवेश करेगी। इस उद्योग से 50 नए रोजगार का सृजन हो सकेगा, जबकि LG Balakrishnan and brothers private limited company Nagpur के अतिरिक्त बुटीबोरी में ऑटोमोबाइल के लिए 360 करोड़ रुपए का निवेश करेगी। इससे 500 लोगों को रोजगार मिल सकेगा। SMW private limited oil steel Nashik के देवलाली में एक करोड़ रुपए का निवेश करेगी। इससे देवलाली में 1500 लोगों को रोजगार मिल पाएगा। Desh agro private limited company Latur के अतिरिक्त एमआईडीसी में अन्न व प्रक्रिया के क्षेत्र में 200 करोड़ रुपए का निवेश करेगी। इससे 160 लोगों को रोजगार के मौके मिल सकेंगे। इसके अलावा ठाणे के नई मुंबई, अंबरनाथ, महाड़ समेत अन्य जिलों में निवेश के लिए करार हुआ है। इस करार के तहत कंपनियां सूचना व प्रौद्योगिकी, इलेक्ट्रिक वाहन निर्माण, अन्न प्रक्रिया, स्टील, इथेनॉल, औषध निर्माण आदि क्षेत्रों में निवेश करेंगी। सामंजस्य करार मौके पर उद्योग मंत्री सुभाष देसाई, उद्योग विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव बलदेव सिंह, एमआईडीसी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी पी अनबलगन और उद्योगपति मौजूद थे। आयकर विभाग ने गुजरात के एक बड़े उद्योग समूह पर छापेमारी के दौरान 500 करोड़ रुपए के बेहिसाबी लेन देन का खुलासा किया है। आयकर विभाग की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि बड़े पैमाने पर भंगार की बिक्री नगद लेकर गई है। इसका भी कोई हिसाब दर्ज नहीं किया गया है। इसके अलावा फर्जी खरीदारी और खर्च भी दिखाए गए हैं। आयकर विभाग का दावा है कि उसे जो डिजिटल सबूत मिले हैं उसमें समूह की बेहिसाबी आय का विस्तृत ब्यौरा है। बता दें कि 23 नवंबर को कंपनी के अहमदाबाद और मुंबई स्थित 30 ठिकानों पर आयकर विभाग ने छापे मारे थे। इस छापेमारी के दौरान जब्त किए गए प्रमुख व्यक्ति के मोबाइल से डिलीट किए गए व्हाट्सएप चैट हासिल कर आयकर विभाग ने अहम जानकारियां जुटाई। चैट में समूह की योग्य आय कम दिखाने और फर्जी लेन देन दिखाने को लेकर बातचीत हुई थी। छापेमारी के दौरान एक करोड़ अस्सी लाख रुपए नगद और आठ करोड़ तीस लाख रुपए के गहनों के अलावा अठारह बैंक लॉकरों का खुलासा हुआ है। इसके अलावा आयकर विभाग को कई बेनामी संपत्तियों की भी जानकारी मिली है। इसके अलावा बड़ी संख्या में आपत्तिजनक दस्तावेज, डिजिटल सबूत भी बरामद किए गए हैं। विभाग के सूत्रों ने बताया कि कार्रवाई जारी है। इसमें और लोगों की संलिप्तता की जानकारी जुटाई जा रही है। लालू प्रसाद यादव के छोटे बेटे और बिहार विधानसभा नेता के प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव जल्द ही शादी के बंधन में बंधने वाले हैं। उनकी सगाई कल गुरुवार को दिल्ली में होने वाली है। उधर विधायक संगीत सोम के गनर सिपाही एक महिला को सरेआम थप्पड़ जड़ने के आरोप है। महिला के अनुसार आए दिन वह वर्दी का रौब दिखाता है। इसी बीच अच्छी खबर यह है कि ओमिक्रॉन जल्द भारतीय वैज्ञानिकों के कब्जे में आने वाला है। वैज्ञानिकों ने दो अलग-अलग मरीजों के सैंपल से जीवित वेरिएंट को पृथक करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। वहीं हैदराबाद में राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर इमिग्रेशन अधिकारियों द्वारा 44 महिलाओं के पास से नकली वीजा और दस्तावेज बरामद हुए हैं। ये सभी महिलाएं तेलंगाना और आंध्र प्रदेश से थी और कुवैत जा रही थी। इसके अलावा कांग्रेस नेता रशीद खान ने यूपी शिया वक्फ बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष वसीम रिजवी का सिर लाने को लिए 25 लाख रुपए इनाम देने की बात कही है। उन्होंने कहा कि वो इनाम देने वाले अपने पुराने बयान पर कायम है।
देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
लालू प्रसाद यादव के छोटे बेटे और बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव की शादी के चर्चे कई बार हुए, लेकिन अब हकीकत में शादी होने जा रही है। इस बार बात पक्की है कि वे जल्द ही शादी के बंधन में बंधने वाले हैं। सूत्रों के मुताबिक बिहार में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव की सगाई कल गुरुवार को दिल्ली में होने वाली है। इस पारिवारिक कार्यक्रम का आयोजन दिल्ली में किया जा रहा है। जानकारी के मुताबिक तेजस्वी यादव की सगाई में पिता लालू प्रसाद यादव, मां राबड़ी देवी, मीसा भारती समेत उनके परिवार के सभी सदस्य शामिल होंगे। तेजस्वी यादव की शादी को लेकर पिछले साल से ही कयास लग रहे थे। कई मौके पर तो पत्रकारों को उन्होंने अपनी शादी को लेकर दिलचस्प जवाब भी दिया। हालांकि कई बार उन्होंने कहा था कि 2020 के चुनाव के बाद और पिता को जमानत मिलने के बाद ही शादी करेंगे। तेज प्रताप यादव की शादी के लंबे अंतराल के बाद अब लालू परिवार में फिर से रौनक दिखेगी। विश्वस्त सूत्रों ने बताया है कि ये खबर पक्की है कि अब उनकी शादी तय हो गई है कि अब उनकी शादी तय हो गई है और दिल्ली में सगाई होने वाली है। हालांकि अभी तक तेजस्वी की होने वाली दुल्हनिया का नाम सामने नहीं आया है। गौरतलब है कि लालू प्रसाद यादव के दो बेटों में से तेजस्वी यादव दूसरे नंबर पर है। लालू यादव की गैर मौजूदगी में वह पार्टी के सारे फैसले लेते रहे हैं। उत्तर प्रदेश के मेरठ में कंकरखेड़ा क्षेत्र की राजनगर कॉलोनी में नागेंद्र कुमार अपनी पत्नी सविता और दो बेटे अक्षत और कार्तिक के साथ रहते हैं। नागेंद्र आर्मी में डीएससी के पद पर आगरा में तैनात है। सविता ने बताया कि उन्होंने छह वर्ष पूर्व कॉलोनी में मकान बनाया था। यहीं पर सिपाही सत्येंद्र पुंडीर अपने परिवार के साथ रहता था। सविता के अनुसार उनके मकान के सामने का प्लॉट खाली पड़ा है, जहां अक्सर कपड़े सूखने के लिए अगल बगल के लोग डालते हैं। वह भी कपड़े डालने गई थी। इस पर विधायक संगीत सोम का गनर सिपाही सत्येंद्र पुंडीर विवाद करने लगा। हद तो तब हो गई जब उसने सरेआम बीच सड़क पर महिला को थप्पड़ जड़ दिए। महिला के अनुसार आए दिन वह वर्दी का रौब दिखाता है। तीन दिन पहले भी गाली गलौज की थी। विरोध करने पर मारपीट की धमकी दी थी। पीड़िता ने कार्रवाई की मांग को लेकर थाने में तहरीर दी तो पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की। इसके बाद पीड़िता ने एसएसपी से न्याय की गुहार लगाई। अब एसएसपी ने सिपाही पर जांच बैठा दी है। पुलिस अधिकारी इस पूरे मामले में जांच की बात कर रहे हैं। ओमिक्रॉन जल्द भारतीय वैज्ञानिकों के कब्जे में आने वाला है। वैज्ञानिकों ने दो अलग अलग मरीजों के सैंपल से जीवित वेरिएंट को पृथक करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। इसके बाद ही चिकित्सीय अध्ययन शुरू हो सकेगा। महाराष्ट्र और हैदराबाद के दो मरीजों के सैंपल से वायरस को पृथक करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसके बाद वैज्ञानिकों ने सीरियाई चूहों के दो समूहों पर अध्ययन की तैयारी की है। एक समूह के चूहे को कोवैक्सीन व कोविशील्ड वैक्सीन की खुराक भी दी है। अब वैज्ञानिक तीन तरह से ओमिक्रॉन का असर जानना चाहते हैं। पहला, ओमिक्रॉन की गंभीरता पता चलेगी।
दूसरा यह कि डेल्टा व ओमिक्रॉन के प्रभावों में क्या समानताएं है। तीसरी जानकारी मिलेगी कि वैक्सीन की दोनों खुराक लेने वालों में ओमिक्रॉन का क्या प्रभाव हो सकता है। वैज्ञानिक ने बताया कि पिछले साल जयपुर में संक्रमित मिले इटली के नागरिकों से सैंपल लिया और इसी से कोवैक्सीन की खोज हुई थी। अब ओमिक्रॉन को लेकर अध्ययन किया जा रहा है। दो सप्ताह में प्रारंभिक आंकड़े मिलना शुरू हो जाएंगे और चार सप्ताह में तस्वीर स्पष्ट हो जाएगी। हैदराबाद में राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर इमिग्रेशन अधिकारियों द्वारा 44 महिलाओं को रोक दिया गया। ये सभी महिलाएं तेलंगाना और आंध्र प्रदेश से थी और कुवैत जा रही थी। इन सभी के पास से नकली वीजा और दस्तावेज थे। पुलिस सूत्रों के अनुसार इन सभी महिलाओं को मुंबई के एक एजेंट ने कुवैत में नौकरी दिलाने का वादा किया था। एजेंट ने इन सभी महिलाओं से पैसे लेकर आंध्र प्रदेश के स्थानीय एजेंटों के साथ मिलकर नकली वीजा और दस्तावेज तैयार किए थे। शुरुआती जांच में यह बात सामने आई है कि एजेंट ने महिलाओं के लिए दो वीजा तैयार किए थे। एक वीजा इमिग्रेशन अधिकारियों को दिखाना था और दूसरा नौकरी का वीजा कुवैत में अधिकारियों को दिखाना था। एजेंट ने इसके बाद सभी महिलाओं के लिए राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से टिकट भी बुक करवाए थे। हवाई अड्डे पर अधिकारियों ने दस्तावेज को नकली पाया और तुरंत ही सीआईएसएफ को सूचित किया। सभी महिलाओं को हिरासत में लेकर राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर पुलिस को सौंप दिया गया। पुलिस ने मामले की जांच करने के बाद पाया कि ये सभी महिलाएं पीड़ित हैं और उन्हें जाने दिया। इस धोखाधड़ी के मामले की आगे की जांच की जा रही है। कांग्रेस नेता रशीद खान ने यूपी शिया वक्फ बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष वसीम रिजवी का सिर लाने वाले को 25 लाख रुपए का इनाम देने की बात कही है। उन्होंने कहा कि वो इनाम देने वाले अपने पुराने बयान पर कायम है। साथ ही उन्होंने रिजवी पर इस्लाम को लेकर गलत बयानबाजी करने के आरोप लगाए हैं। बता दें कि रिजवी ने सोमवार को डासना के देवी मंदिर में हिंदू धर्म अपना लिया। धर्म परिवर्तन के बाद उन्होंने आरोप लगाया कि मुस्लिमों ने उन्हें समुदाय से निष्कासित कर दिया है और वह कोई भी धर्म चुन सकते हैं। उन्होंने कहा कि सनातन धर्म दुनिया में सबसे अच्छा है। मुसलमान हिंदुओं के घर जलाते थे। इधर रशीद खान ने कहा कि मैंने वसीम रिजवी पर आठ महीने पहले बयान दिया था कि जो भी वसीम रिजवी का सिर ला कर देगा मैं उसे 25 लाख इनाम दूंगा। मैं अपने बयान पर कायम हूँ। उन्होंने कहा कि जब भी कोई शख्स हमारे धर्म के बारे में गलत बयानबाजी करता है तो सच्चा मुसलमान किसी की भी जान कलम कर सकता है। उन्होंने आरोप लगाया है कि रिजवी लगातार गलत बयानबाजी कर रहे हैं। खान ने सवाल किया कि अगर भगवान राम के लिए कोई ऐसा बयान देता है तो आप सहते क्या? रिजवी जैसे लोग मजहब के नाम पर जहर उगल रहे हैं।
पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के फैसलाबाद में चार महिलाओं के साथ बदसलूकी की गई। बीच सड़क पर उनके कपड़े उतरवाए गए। इसके बावजूद लोग नहीं माने और लाठी डंडों से उनकी पिटाई भी की। इसी बीच अमेरिका ने रूस को स्पष्ट चेतावनी दी है कि अगर उसने यूक्रेन पर आक्रमण किया तो उस पर प्रतिबंध लगाए जाएंगे। यूक्रेन सीमा पर चल रहे तनाव के बीच अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन और रूस उनके समकक्ष व्लादिमीर पुतिन के बीच दो घंटे तक वीडियो कॉल के जरिए बातचीत का कोई हल नहीं निकल सका। उधर इजराइल ने गाजा से होने वाले हमास के हमलों को रोकने के लिए पैंसठ किलोमीटर लंबी लोहे की दीवार बनाने का काम पूरा कर लेने का ऐलान किया है।
यह हाईटेक दीवार अंडरग्राउंड सेंसर रेडार और कैमरों से लैस है। वहीं ओमिक्रॉन संक्रमण को देखते हुए ब्रिटिश एयरवेज ने मंगलवार को कम से कम 2000 फ्लाइट्स को मार्च 2022 के लिए कैंसिल कर दिया है। एयरवेज का कहना है कि यह देश की सुरक्षा के लिए जरूरी है। इसके अलावा चीन की सरकार ने दंपतियों को तीसरी संतान के लिए गर्भावस्था व प्रसव के दौरान आने वाले खर्च में सब्सिडी देने और करों में छूट देने सहित कई सहायक उपायों की घोषणा की है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
पाकिस्तान से शर्मसार करने वाली घटना सामने आई है। यहाँ के पंजाब प्रांत के फैजलाबाद में चार महिलाओं के साथ बदसलूकी की गई। बीच सड़क पर उनके कपड़े उतरवाए गए। इसके बावजूद लोग नहीं माने और लाठी डंडों से उनकी पिटाई भी की। घटना का पूरा वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। करीब एक घंटे तक चले इस घटनाक्रम में चारों महिलाएं दया की भीख मांगती हुई नजर आ रही है। पीड़ित महिलाओं ने बताया कि वे फैजलाबाद के एक बाजार में कूड़ा बीनने गई हुई थी। इसी बीच उनको प्यास लगी तो वे उस्मान इलेक्ट्रिक स्टोर पर जाकर पानी की बोतल मांगने लगी, लेकिन दुकान मालिक सद्दाम ने उन्हें दुकान से चोरी करने वाला समझ लिया और आरोप लगाकर पिटाई शुरू कर दी। इसी बीच वहां भीड़ इकट्ठा हो गई। भीड़ ने महिलाओं के कपड़े उतरवाए, उन्हें सड़क पर नंगा चलाया और उनकी पिटाई भी की। आमतौर पर महिला संगठनों की ओर से ऐसे कई मामले सामने लाए जाते हैं जिसमें वहां के लोगों की बर्बरता शर्मसार करती है। इस घटना में भी वीडियो सामने आने के बाद पुलिस थोड़ी हरकत में आई। पंजाब पुलिस के प्रवक्ता ने बताया कि मामले में पांच लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। उन्होंने बताया कि सभी को गिरफ्तार भी किया गया है। मामले की जांच चल रही है। यूक्रेन सीमा पर चल रहे तनाव के बीच अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन और रूस के उनके समकक्ष व्लादिमीर पुतिन के बीच दो घंटे तक वीडियो कॉल के जरिए बातचीत हुई। इसमें अमेरिका के रूस को स्पष्ट चेतावनी दी कि अगर उसने यूक्रेन पर आक्रमण किया तो उस पर प्रतिबंध लगाए जाएंगे और रूसी अर्थव्यवस्था को भारी नुकसान पहुंचेगा। यह अहम बातचीत ऐसे समय पर हुई है जब रूस ने हजारों की तादाद में सैनिक और अत्याधुनिक हथियार यूक्रेन की सीमा पर तैनात किए हैं। एक तरह से रूस द्वारा यूक्रेन पर हमला करने की आशंका बढ़ गई है। पुतिन इस बैठक में बाइडन से यह गारंटी चाहते थे कि नाटो सैन्य गठबंधन यूक्रेन समेत अन्य जगहों पर अपना विस्तार नहीं करेगा। यूक्रेन के सवाल पर तनाव कम करने की अभी कोई गुंजाइश नहीं दिखाई दी है। अमेरिका ने रूस को आक्रमण के गंभीर परिणाम भुगतने की कड़ी चेतावनियां दी है। अमेरिका के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की माने तो बाइडन ने राष्ट्रपति पुतिन को साफ तौर पर कहा कि अगर रूस यूक्रेन पर आक्रमण करता है तो अमेरिका यूक्रेन को अतिरिक्त रक्षात्मक सामान मुहैया कराएगा और पूर्वी सीमा पर नाटो सहयोगियों को अतिरिक्त क्षमताओं के साथ मजबूत करेगा।
इजराइल ने गाजा से होने वाले हमास के हमलों को रोकने के लिए पैंसठ किलोमीटर लंबी लोहे की दीवार बनाने का काम पूरा कर लेने का ऐलान किया है। यह हाईटेक दीवार अंडरग्राउंड सेंसर, रेडार और कैमरों से लैस है। गाजा की ओर से इस दीवार को पार करने की कोशिश करने पर दुश्मन इजरायली सुरक्षा बलों की निगाह में आ जाएंगे और पलक झपकते ही उनका खात्मा कर दिया जाएगा। इजराइल इसे बैरियर बता रहा है, जिसे करीब साढ़े तीन साल के निर्माण के बाद पूरा किया गया है। इजराइल के रक्षा मंत्रालय ने एक बयान जारी करके कहा कि पैंसठ किलोमीटर लंबा बैरियर का काम पूरा कर लिया गया है। दरअसल मई महीने में हमास और फिलिस्तीनी लड़ाकुओं के बीच जोरदार जंग हुई थी, जिसमें हमास की ओर से हजारों की तादाद में रॉकेट हमले इजराइल पर किए गए थे। इसके जवाब में इजराइल ने भी सैकड़ों बार गाजा शहर पर हवाई हमले किए थे। इसमें गाजा शहर में 240 लोगों की मौत हो गई थी। वहीं इजराइल में भी 11 दिनों तक चली लड़ाई में 12 लोग मारे गए थे। इजराइल ने अपने नागरिकों को चेतावनी दी थी कि हमास के लोग गाजा से सुरंगों के जरिए इजरायली इलाके में घुसपैठ करके हमले कर सकते हैं, इसलिए उसने अपनी सुरक्षा कुछ इस तरह से मजबूत करने की जिद की। इजराइल ने वेस्ट बैंक इलाके में भी इसी तरह की दीवार बनाई हुई है। ओमिक्रॉन संक्रमण को देखते हुए ब्रिटिश एयरवेज ने मंगलवार को कम से कम 2000 फ्लाइट्स को मार्च 2022 के लिए कैंसिल कर दिया है। कोरोना महामारी के कारण हवाई यात्रा की मांग में कमी को देखते हुए अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों में कमी की गई है। इस निर्णय से हजारों लोग प्रभावित होंगे, लेकिन एयरवेज का कहना है कि यह देश की सुरक्षा के लिए जरूरी है। एविएशन वेबसाइट सिंपल फ्लाइंग ने अपनी रिपोर्ट में सीरियम के आंकड़ों का हवाला देते हुए कहा कि ब्रिटिश एयरवेज ने अपने विंटर शेड्यूल से 2144 उड़ानों में कटौती की है। इनमें आधे से अधिक की योजना जनवरी के लिए बनाई गई थी। एयरलाइन ने दिसंबर में 210 उड़ानें, जनवरी में 1146, फरवरी में 210 और मार्च में 243 उड़ानों की कटौती की है। इस फैसले से लंदन से बेलफास्ट जैसे घरेलू मार्ग और लंदन से केपटाउन जैसी अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें प्रभावित हुई है। प्रभावित यात्री फुल रिटर्न और ऑप्शनल उड़ानों के हकदार होंगे। एयरवेज ने उड़ानों की कम मांग के कारण अपने शेड्यूल को मैनेज किया है। इस क्रम में ब्रिटिश एयरवेज ने एक बयान में कहा कि हजारों टन सतत विमान ईंधन का उत्पादन यूके में पहली बार इमिंघम के पास फिलिप्स सड़सठ हम्बर रिफाइनरी में किया जाएगा और ब्रिटिश एयरवेज को 2022 की शुरुआत से अपनी कई उड़ानों को आपूर्ति की जाएगी। चीन इन दिनों बूढ़ी हो रही आबादी का सामना कर रही है। युवा शादी और बच्चे पैदा करने से कतरा रहे हैं। ऐसे में चीन की सरकार ने दंपतियों को तीसरी संतान के लिए गर्भावस्था व प्रसव के दौरान आने वाले खर्च में सब्सिडी देने और करों में छूट देने सहित कई सहायक उपायों की घोषणा की है। उसके इस कदम का उद्देश्य विश्व की सर्वाधिक आबादी वाले देश में जन्म दर में तेजी से हो रही कमी को रोकना है। चीन की राष्ट्रीय संसद नेशनल पीपुल्स कांग्रेस ने अगस्त में तीन संतान की नीति को औपचारिक मंजूरी दी थी। जानकारों का कहना है कि यह देश में गहराते जनसांख्यिकीय संकट को हल करने का एक बड़ा नीतिगत कदम है।
एनपीसी ने एक संशोधित जनसंख्या व परिवार नियोजन कानून पारित किया है, जो चीनी दंपतियों को तीन संतान रखने की अनुमति देता है। यह संभवतः बच्चों के लालन पालन पर आने वाले खर्च के कारण अधिक संतान रखने में चीनी दंपतियों के रुचि नहीं लेने की समस्या का समाधान करने के लिए उठाया गया कदम है। इस सिलसिले में कई सहायक उपायों की घोषणा की गई है। इनमें पितृत्व अवकाश देना, मातृत्व अवकाश और विवाह के लिए छुट्टी की अवधि बढ़ाना, पितृत्व अवकाश की अवधि बढ़ाना आदि शामिल है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।